हेलो एवरीवन वेल्कम बाक तो माई चैनल ससीज गार्ण तो आप देख रहे हैं यह मेरे पास देशी और हाइड दोनों ही वराइटी के विंका के प्लांट है और आज मैं इस वीडियो में आपके साथ इन ही का अपडेट शेयर करने वाली हूं और मैंने इसका वीडियो पहल पड़ गए थी और फ्लावरिंग भी बहुत कम हो रही थी इसके स्टेम भी ऐसा लग रहा था किसी फंगस का टैक तो इस वज़े से मैं इसको अच्छे से कट कर दिया था आप मेरे चैनल पर विजिट करके वीडियो को देख सकते हैं कि इसमें इस प्लांट की क्या कंडिश अब इसमें कापी अच्छी फ्लावरिंग भी होना स्टार्ट हो गई है और लीफ्स भी अच्छे निकल रही है और इसमें सीड्स वगर अभी बनना स्टार्ट होगा है अभी मैं आपको इसके सीड्स भी दिखाऊंगी जो हाइब्रीड विंका के प्लांट होते हैं इनमें अगर हम इन प्लांट की समय समय पर देख नहीं करते हैं तो यह प्लांट हमारे बहुत जल्दी ही खराब होने लग जाते हैं और जो देसी वराइटी के विंका होते हैं उनमें बहुत जादा एक्स्रा के जरूरत नहीं पड़ती है यह हार्डी ब्लांट होते हैं देसी वाल या फ्लावरिंग ना हो रही हो कंतीनुव स्लावरिंग करते हैं तब लकू अटहरे में इसमें वांगस water का था थे लोगो प्वास करना हो जाती हैν तो अभी मैंने Desi Wynka के। प्लांट है मेरे इंकी भी बीश्बान्ट आ थे 140 से भा मैंने तब ही की थी उसके बाद से मैंने अभी तक इसमें कोई कटिंग वगरा नहीं किये और आप देख सकते हैं नई नी कलियां भी बन गई है और पत्तियां भी बहुत लश्ट ग्रीन हो गई है पहले किया पेकशा पहले पहले बहुत जदा इनसी की पत्तियां पीली पड़ गई और स्ट्फ भी थोड़ी सी भी लग रही थी यह दुब्लाने होते हैं ऑवर वाटरिंग की वज़े से ही खराब हो थे तो मेरा यह प्लान भी पहले ओवर्वाटरिंग की वज़े लगा था बारिश सेजन में यह वीर में गधा रहा था और लगातार पानी वग्एरअ गर स्टाइट और इसकी स्टेम भी खराब उन्हें स्टाइट हो गई थी जब मैंने काटिंग की ति उनमें से कुछ कुछ कटिंग समय लगा दी एक कटिंग आप देख सकते है मैंने इसी में लगा रखी गंडे में और ये कटिंग भी मेरी अच्छे से चल गई प्लांट किटिंग इस प्लांट कटिंग से बहुत हो जाते हैं इनके सीट से भी होते हैं पमनी अपिस अविडीन ठी सरे कूछ आप पारोक िपसों में आप से नर्सरी में यह चूटा पौदा हम manify रिखा झाय। यहां सब्सक्ति मत्री लोड़ी ne के सले कीह काहे हूं। सिर्स टार्ट नियुक् Antar हो चाहिते हैं इस से पत्या निकलते हैं दियुकंद क TM Когда लोगं भी अपती है लेशनेटते हैं नुआ मैंने सिर्स पहले हार्वेस्ट है best ow look अपिक मयीने में आप संपके साहिते है। इक जना जून जुलाइ सब्सकोन अरफोर आपको दिखाती हूं जब यह प्लान को लेकर आई ती तब यह था दिए यह था तो आप देखिए इसकी कंडीशन कुछ इस तरह की थी फिर उसके बाद यह इस तरह से गुरों करके श्टार्ट हो गया और इसकी धीरे-धीरे कंडीशन पर ही रखती थिए चार घंटे की ही से सनलाइट मिलती थी और आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये प्लांट बहुत अच्छे से फ्लावरिंग भी किया था और इसकी ग्रोध भी काफी अच्छे थी थोड़ा सा मेरे ये प्लांट बारिस के पानी की वज़े से खराब होना दीरे-दीरे स्ट ताकि जो पतियां इसमें थोड़ी बहुत पीली है वह भी डार्क ग्रीन कलर की हो जाए और इसकी ग्रोध भी अच्छी हो जाएगी चाय पती की खास से पहले जो मैंने वीडियो आपके साथ शेयर किया था उसमें मैंने इसकी सिर्फ कटिंग वगरा ही की और किसी वी तरह क थोड़ी थोड़ी टी लीफ कमपोस्ट आप दे सकते हैं इतने बड़े प्लांटर में जब से मैं इस प्लांट को लेकर आए हूं इसे इसी पॉट में लगा दिया था उसके बास से मैंने अभी तक इसकी रिपॉर्टिंग वगरा नहीं की है तो जल्दी मैं इसकी रिपॉर कर देना चाहिए और पत्या पीली पढ़ रही है उनके लिए आप इस तरह से टी लिफ कमपोस्ट वगरा भी दे सकते हैं और आप देख सकते हैं यह चोटे-चोटे सीट्स हैं यह मेरे देसी विंका के सीट्स जो इसमें गिर गए थे उनके भी प्लांट्स इसमें निकलने लगए हैं वैसे तो मोस्टी पत्या पीली पढ़ने का रीजन ओवर वाट्रिंग ही होता है तो आप इसे ऊवर वाट्रिंग से बचाएं और इसे बहुत जादा सनुलाइट में भी ना रखें सुबा से शाम तक की फूल सनलाइट में भी ना रखें अगर इसे चार से पाँ प्लांट की दूप मिल जाती है सुबा से लेकर दोपहर तक की तो भी ए प्लांट बहुत अच्छे से सर्वाइब करता है इसकी पत्निया पीली पढ़ने की आपको समस्या देखने को इसमें नहीं मिलेगी और आप इसमें प्लांट की रिक्वार्मेंट के एकॉर्डिंग ही इ मैं वन बई वन सभी प्लांट की अच्छे से गोडाई करके सभी में टी लिफ कंपोस्ट दे दिया है और कुछ दिनों बाद मैं इसका रिजर्ड भी आपको जरूर शेयर करूंगी वीडियो में तो अगर मेरे चैनल से नहीं जुड़े हैं अब तक तो चैनल को कर लिजेगा तो इसी तर के वीडियो में आप तक पहुचाती रहूंगी तब तक के लिए मिलते हैं मेरे नेक्स वीडियो में नेक्स प्लांट की अपडेट के साथ वीडियो को लास तक देखने के लिए थैंक्यू सो मच